नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Khushhal Zindagi में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे pitrupaksh के बारे में और इस वीडियो में खास जानेंगे कि अगर आप अपने सपनों में पितरों को देखते हैं तो उसका क्या मतलब होता है या फिर आपके पितर आपको क्या संकेत देना चाहते हैं, क्या ये शुभ है या फिर अशुभ। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो कहते हैं अगर पितर खुश हैं तो देवों की कृपा मिलती है, अगर पितर नाराज़ हैं तो देवों की कृपा बाधित हो जाती है। और सिर्फ pitru paksha में नहीं, साल भर में पितर हमें किसी न किसी माध्यम से अपनी खुशी और नाराज़गी का संकेत देते हैं और इनमें सपने महत्वपूर्ण हैं। कई लोगों को सपने में पितर यानी कि पूर्वज दिखते हैं और इस सपने में छिपे संकेतों को हम तभी समझ सकते हैं जब आपको इनके बारे में पता हो। तो चलिए जान लेते हैं इस छह सपनों के बारे में जो अगर आप देखते हैं तो जान जाइए कि पितर आपके लिए कैसा भाव रखते हैं। सबसे पहला है, स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि सपने में आपको पूर्वज मिठाई बांटते या फिर कुछ देते नजर आते हैं तो ये शुभ संकेत है और आपके द्वारा किए गए श्राद्ध, तर्पण और पिंडदान आदि कर्मों को पितरों ने स्वीकार कर लिया है, वह संतुष्ट हैं और इससे आपका घर जल्दी ही सुख समृद्धि से भर जाएगा। दूसरा, यदि आप सपने में पूर्वज से बात करते दिखते हैं तो समझ लें कि भविष्य में किसी काम में बड़ी सफलता मिलने वाली है। और यदि सपने में आप पितरों को बाल संवारते देखें तो यह इस बात का संकेत है या फिर इशारा करता है कि वो प्रसन्न हैं और यह अच्छे दिनों की शुरुआत का संकेत है। तीसरा, स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर किसी व्यक्ति को सपने में पूर्वज खाना खिलाते हुए दिखाई दे रहे हैं तो समझ जाइए कि आपका आने वाला समय बहुत ही अच्छा होगा और आपके जीवन में सुख संपत्ति और धन की भरमार होगी। चौथा, यदि सपने में आपको पितर आपके सिर के पास खड़े दिखे तो यह शुभ संकेत है और अपने सपने में पितर पैर के पास खड़े दिखें तो समझ जाइए कि कुछ बुरा होने वाला है। और सपने में यदि पितर किसी मंदिर में दिखें, आपको दर्शन करते दिखें या फिर गंगा स्नान करते दिखें या फिर किसी तीर्थ स्थान पर दिखाई दें तो समझिए कि पितर आपसे पूर्ण या फिर मोक्ष की लालसा रखते हैं और ऐसे में आप उनके नाम से गंगा स्नान या फिर दान आदि का पूर्ण कर्म करें। अगला, सपने में पितर एक झलक दिखाकर गायब हो जाएं तो यह सपना अशुभ है और इस सपने का अर्थ है कि आपके जीवन में कोई बड़ी मुसीबत आने वाली है और बेहतर होगा कि आप अपने इष्ट देवता की पूजा करें। सातवां, स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि सपने में आपके पूर्वज नाराज होते हुए दिखते हैं या फिर नजर आते हैं तो यह सपना पैतृक संपत्ति से जुड़े बड़े नुकसान को दर्शाता है। और सपने में पूर्वज को गुस्सा करते देखना शुभ नहीं माना जाता है और कहा जाता है कि कोई सपने में पितरों को गुस्सा करते देखता है तो इसका अर्थ है कि उसके पितर से कुछ नहीं है और ऐसे सपने ज़्यादातर उन लोगों को आते हैं जिनके घर में pitradosh लगा रहता है। तो आज बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा और इस लेटेस्ट वीडियोस के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के नमस्कार और अपना ध्यान रखें।